Hello everyone, very very good evening. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज है 19 अप्रैल 2023 और आज b.ed 4 ईयर के बारे में इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप लोग 4 ईयर बीएड के फॉर्म का वेट कर रहे हैं तो आप लोग के लिए गुड न्यूज़ है। पूरी वीडियो ज़रूर देख लेना। इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि इसका ऑनलाइन फॉर्म कब तक आ सकता है, फीस के बारे में बात करेंगे एंड योग्यता के बारे में बात करेंगे, यानी कि 4 ईयर बीएड की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है, तो पूरी वीडियो ज़रूर देख लेना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बीएड की पल पल के लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए आप लोग हमारे channel education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी वाली बटन को प्रेस कर लेना, ताकि कोई भी बीएड की अपडेट आए वो अपडेट आपसे मिस ना हो। कुछ भी डाउट्स वगैरह बचता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, या तो इंस्टा पे भी आप लोग हमें डीएम कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। सबसे पहले मैं बता दूं, 4 ईयर बीएड, जैसे अभी आपका राजस्थान स्टेट हो गया तो वहाँ पे अभी आपका 4 ईयर बीएड होता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जैसे उत्तर प्रदेश हो गया और भी स्टेट हो गए, वहाँ पे 4 ईयर बीएड का फॉर्म कब तक आ सकता है, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और मैं बता दूं, अगर आप लोग इस बार का फॉर्म भरे हैं तो हमारे चैनल पे 2023 की जो है तैयारी बिल्कुल फ्री में तैयारी कराई जा रही है। हमारे चैनल पे यहाँ पे देख सकते हैं डेली क्लासेस के टाइमिंग देख सकते हैं। साथ ही आप लोग हमारा पीडीएफ भी परचेज कर सकते हैं। 527 पेज की ये पीडीएफ है। इस पीडीएफ में आपको सभी सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज 5000 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। साथ ही 10 ईयर के पीवाईक्यू आपको देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फटाफट लिंक है, परचेज कर लें। बहुत ही हेल्पफुल Crash course है, हज़ारों बच्चों का विश्वास है, ठीक है। इस बार भी कई हज़ार स्टूडेंट परचेज किए हैं Crash course को। पिछली बार भी पिछले 3 से 4 वर्षों का जो है एक्सपीरियंस है, ठीक है, विश्वास है। तो एक विश्वास के साथ आप लोग Crash course को परचेज कर सकते हैं। सो माय डियर स्टूडेंट, यहाँ पर देख सकते हैं आज की अपडेट है कि अब इस वीडियो में ये भी बताऊंगी कि कौन सी यूनिवर्सिटियां जो हैं इस कोर्स को करवाएगी, ठीक है ना। यहाँ पे देख सकते हैं अब बीएड की पढ़ाई भी कराएगा आईआईटी, ठीक है ना। यहाँ पे देख सकते हैं भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि आईआईटी में 4 वर्षीय इंटीग्रेटेड बीएड की पढ़ाई शुरू होगी। इसके तहत विद्यार्थियों को बीएससी बीएड, बीए बीएड और बीकॉम बीएड जैसी डिग्रियां दी जाएंगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान की अध्यक्षता में मंगलवार को भुवनेश्वर में आईआईटी परिषद की 55वीं बैठक में कई अहम फैसले किए गए हैं। आईआईटी इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट के बाद कला व मानविकी में, में जो है पढ़ाई का मौका देगी। आईआईटी डिजिटल लाइब्रेरी भी बनाएगा, ठीक है। तो ये थी कुछ अपडेट। चलिए अब मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट के बाद अब कला में भी होगी पढ़ाई का मौका, 4 साल में मिलेगी डिग्री। अब देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे इसका जो है फॉर्म कब आ, तक आ सकता है। देखिए अभी फॉर्म के बारे में कुछ भी ऑफिशियली अपडेट नहीं है, ठीक है ना। अभी कुछ भी ऑफिशियली अपडेट नहीं है। अगर इसका फॉर्म आना होगा तो जुलाई में आ सकता है, जुलाई में, ठीक है ना, जुलाई में इसका फॉर्म आ सकता है। अब देखिए इस फॉर्म को कौन-कौन भर सकता है। अब देखिए जैसे आपका ट्वेल्थ हो गया, ठीक है ना, ट्वेल्थ हो गया, परसेंटेज वगैरह ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टी परसेंट मांगेगा, ठीक है ना, एस सी एस टी का बहुत खींच के फोर्टी फाइव परसेंट मांगेगा, तो वैसे तो फिफ्टी परसेंट नॉर्मल है, बहुत सबका होता है, ठीक है ना। अब ट्वेल्थ के बाद बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो ग्रेजुएशन करते हैं और फिर जैसे उनको टीचिंग में जाना है तो फिर टू ईयर का बीएड करते हैं। अभी जैसे टू ईयर का बीएड है, आने वाले दिनों में केवल फोर ईयर बीएड ही मतलब मान्य रहेगा 2030 के बाद, संभावना है जो कैंडिडेट मतलब फोर ईयर का बीएड करेगा केवल वही शिक्षक बनेगा, और जो मतलब किए हैं उनको मौका दिया जाएगा, ऐसी बात नहीं है, ठीक है ना, उनको मौके दिए जाएंगे। बट टू ईयर बीएड जो है ये सब बंद कर दिया जाएगा, केवल फोर ईयर बीएड रहेगा आने वाले समय में। अब देखिए आपका ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। अब जैसे अभी आप लोग ग्रेजुएशन करते हैं फिर आप बीएड करते हैं तो पाँच साल इसमें आपका बर्बाद होता है। अब इसमें क्या होगा, चार वर्ष में आपका जो है ग्रेजुएशन भी हो जाएगा एंड बीएड भी हो जाएगा, यानी कि एक साल आपका बच जाएगा। मतलब जिनको टीचर बनना है तो सबसे बेस्ट है आप ये फोर ईयर वाला कर लीजिए। बीएससी अगर आप करने की सोच रहे हैं तो बीएससी बीएड कर सकते हैं। बीए करने की सोच रहे हैं आफ्टर ट्वेल्थ के बाद तो आप लोग जो है बीए बीएड कर सकते हैं। मतलब सब आपका जो है विकल्प रहेगा इसमें। तो इंटर के बाद आप लोग इसे कर सकते हैं। अब ग्रेजुएशन के बारे में क्या रूल रहेगा ये सब नोटिफिकेशन में क्लियर होगा, ठीक है ना। फीस, फीस लगभग लगभग सेम ही रहेगी, ज़्यादा ही रहेगी, कम नहीं रहेगी, क्योंकि अभी फर्स्ट ईयर अगर हम प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो इक्यावन हज़ार दो सौ पचास है उत्तर प्रदेश में एंड तीस हज़ार सेकेंड ईयर की फ़ीस है, तो अस्सी से इक्यासी हज़ार फीस आपकी फीस फीस ही हो जाती है। तो इसमें तो आपका ग्रेजुएशन भी मिलेगा ना, ग्रेजुएशन की भी डिग्री मिलेगी, तो फीस आपकी ज़्यादा ही रहेगी, कम नहीं रहेगी। योग्यता मैंने आपको बता दिया, ट्वेल्थ आपका जो है क्लियर होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स से, जैसे अभी राजस्थान में है फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए आपका ट्वेल्थ में, ठीक है ना। तो यही थी जानकारी। जब तक ऑफिशियली अपडेट कुछ भी नहीं आ जाती है तब तक मेरे पास भी कुछ डाटा इसका नहीं है ज़्यादा, ठीक है ना, कि ग्रेजुएशन के बाद कितने साल का होगा, होगा कि नहीं होगा ग्रेजुएशन के बाद ये वाला फोर ईयर वाला, तो ये संपूर्ण जानकारी आपको नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगी, ठीक है ना। और कौन सी यूनिवर्सिटियाँ करवाएंगी ये सब, जैसे जो आईआईटी वगैरह करवाती है ना, जो इंजीनियरिंग जितने भी संस्थान हैं वही सब करवाएंगे अभी, ठीक है ना। तो हर जगह ये अभी स्टार्ट भी नहीं होगा, चुनिंदी जो भी यूनिवर्सिटियाँ हैं ये सब आईआईटी वगैरह की, तो वही सब करवाएंगे, जैसे आईआईटी रुड़की, आईआईटी मद्रास, ये सब संस्थान जो हैं करवाएंगे फोर ईयर बीएड। कुछ भी डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। बाकी बीएड की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट जो भी रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, जो भी अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी। फॉर्म से रिलेटेड कोई भी अपडेट आएगी तो मैं जल्द से जल्द आपको सूचित करूँगा। वैसे अभी अगर आपका ग्रेजुएशन हो गया है या इस बार फाइनल ईयर है तो आप लोग इस वाले फॉर्म को डाल दीजिए जो अभी स्टार्ट है, पंद्रह मई लास्ट डेट है, और तैयारी करने का जो है पर्याप्त समय है, ठीक है, क्योंकि फिक्स नहीं है फोर ईयर के बीएड की इसी वर्ष आ जाए या ना आ जाए, कोई फिक्स भी नहीं है। ये तो दो साल से बात चली आ रही है और अभी तक फॉर्म नहीं आया है, केवल ये राजस्थान में स्टार्ट है। तो टाइम वेस्ट मत करिए, फॉर्म भरिए और अपनी तैयारी शुरू कर दें, एक सरकारी सीट फिक्स करें और बीएड करें दो वर्ष में। ओके, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.